गुणन खंडन करके बहुपदों का भाग करना। अब हम गुणन खंडन करते हुए बहुपदों का भाग करना सीखेंगे। यदि बहुपद 2x वर्ग धन 5x ऋण तीन को बहुपद x ऋण दो से भाग करना हो, तब क्या हम इन किए गए उदाहरणों के तरीकों को अपना सकते हैं? 2x वर्ग धन 5x ऋण तीन को x ऋण दो से भाग देने का अर्थ है कि इसे हम निम्नलिखित रूप में लिख सकते हैं। 2x का वर्ग धन 5x ऋण तीन पूरे के बटे x ऋण दो। लेकिन यहाँ अंश एवं हर के बहुपदों में कोई समान गुणनखंड हम नहीं पहचान पा रहे हैं और हम इसका भागफल नहीं पता कर पा रहे हैं। ऐसी परिस्थितियों में हम भाग की दीर्घ भाजन विधि का उपयोग कर सकते हैं। अंक गणित में आप जानते हैं कि 25 को 4 से भाग करने का अर्थ है 25 बटे चार, अर्थात यदि हम भाजक 4 से भाज्य 25 को भाग दें तो 6 बार में भाग जाएगा और हमें प्राप्त होगा चार छक्के चौबीस। 25 से 24 को घटाने पर एक शेषफल के रूप में प्राप्त होगा और 6 भागफल के रूप में। तो यहाँ 25 बराबर चार गुणित छः धन एक, अर्थात भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल। इसी तरह भाजक से भाज्य को भाग करने से हमें भागफल व शेषफल मिलेगा। अगर भाग पूरा पूरा हो जाए तो शेषफल शून्य भी हो सकता है।
उदाहरण दो, बहुपद दो एक्स की घात दो धन पाँच एक्स ऋण तीन को बहुपद x ऋण दो से भाग कीजिए। हल, यहाँ बहुपद दो एक्स की घात दो धन पाँच एक्स ऋण तीन, ये हमारा भाज्य है। अब इसे हम बीच में लिख लेते हैं और x ऋण दो हमारा भाजक है। यहाँ पर हम x संख्या को ऐसी किस संख्या से गुणा करें कि हमें दो एक्स का घात दो प्राप्त हो। तो x को जब हम दो एक्स से गुणा करेंगे तो हमें x गुणित दो एक्स बराबर दो एक्स की घात दो प्राप्त होगा। फिर ऋण दो को हम दो एक्स से पुनः गुणा करेंगे तो हमें ऋण चार एक्स मिलेगा। अब क्योंकि जब हम भाग में इसको, इसका चिन्ह बदलेगा तो दो एक्स की घात दो का जो धनात्मक दो एक्स का घात दो है वो ऋण हो जाएगा, ऋण दो एक्स का घात दो, और ऋण चार एक्स जो है वो धन चार एक्स होगा। दो एक्स की घात दो को जब हम दो एक्स की घात दो से घटाएंगे तो शून्य प्राप्त हुआ, और पाँच एक्स धन पाँच एक्स धन चार एक्स हमें नौ एक्स मिला। ऋण तीन को हम नीचे उतार लेंगे। इसके बाद x को ऐसी किस संख्या से गुणा करें जिससे हमें नौ एक्स प्राप्त हो, इसके लिए हम यहाँ लिखेंगे धन नौ। तो x को धन नौ से गुणा करेंगे तो हमें नौ एक्स मिलेगा, और ऋण दो को पुनः धन नौ से गुणा करने पर हमें ऋण को धन से गुणा किए तो ऋण और दो निया अट्ठारह। अब पुनः हम क्या करेंगे, इसके चिन्ह को बदलेंगे, धन का ऋण और ऋण का धन। तो नौ एक्स में से नौ एक्स को घटाने पर शून्य प्राप्त हुआ, और ऋण तीन को जब हम धन अट्ठारह के साथ जोड़ेंगे तो हमें पंद्रह प्राप्त होगा। तो यहाँ पे दो एक्स धन नौ हमारा भागफल है और पंद्रह जो है ये हमारा शेषफल है। तो इस तरह से यहाँ हमें भागफल बराबर दो एक्स धन नौ प्राप्त हुआ और शेषफल है, शेषफल बराबर हमें पंद्रह मिला। तो यह इस प्रश्न में भागफल और शेषफल का उत्तर भागफल बराबर दो एक्स धन नौ और शेषफल बराबर पंद्रह है।
इस उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि बहुपद को भाग देने के लिए निम्नलिखित चरणों में काम करते हैं। चरण एक, भाज्य एवं भाजक को उनकी घातों के अवरोही क्रम में लिखेंगे। चरण दो, भाज्य के पहले पद को भाजक के पहले पद से भाग देंगे। यहाँ दो एक्स वर्ग बटे एक्स बराबर दो एक्स, यह भागफल का पहला पद होगा। चरण तीन, इस भागफल से भाजक का गुणा करेंगे और गुणनफल को भाज्य में घटाएंगे। कोष्टक में x ऋण दो गुणित दो एक्स बराबर दो एक्स का वर्ग ऋण चार एक्स, दो एक्स का वर्ग धन पाँच एक्स ऋण तीन से घटाएंगे दो एक्स का वर्ग धन चार एक्स को, हमें प्राप्त होगा नौ एक्स ऋण तीन।
चरण चार, घटाने पर प्राप्त परिणाम के प्रथम पद को भाजक के प्रथम पद से भाग करेंगे, अर्थात नौ एक्स बटे एक्स बराबर नौ, यह भागफल का दूसरा पद होगा। चरण पाँच, पुनः इस भागफल से भाजक का गुणा करेंगे, अर्थात नौ गुणित कोष्टक में x ऋण दो बराबर नौ एक्स ऋण अट्ठारह। अब नौ एक्स ऋण तीन में से नौ एक्स ऋण अट्ठारह को घटाएंगे, यानी नौ एक्स ऋण तीन ऋण कोष्टक में नौ एक्स ऋण अट्ठारह, जिससे हमें प्राप्त होगा पंद्रह। यह प्रक्रिया तब तक दोहराते हैं जब तक कि शेषफल शून्य न हो जाए या शेषफल के चर की घात भाजक के चर की घात से कम न हो जाए। इस उदाहरण में शेषफल पंद्रह है, जिसमें चर की घात भाजक x ऋण दो के चर की घात से कम है। इस भाग का संक्षिप्त प्रतिरूपण है कोष्टक में दो एक्स का वर्ग धन पाँच एक्स ऋण तीन बराबर कोष्टक में x ऋण दो गुणित कोष्टक में दो एक्स धन नौ धन पंद्रह, अर्थात भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल।